Hello students, let's start GOC questions from Abhyas app. तो यहाँ पर आपको काफ़ी नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। So let's start. Which of the following is biradical? तो देखिए यहीं पे हमें एक अच्छी बात सुनने को मिल रही है कि बाई रेडिकल क्या होते हैं, what are by radical. तो अगर आपसे बोला जाए कि यस बाई रेडिकल क्या है, try to understand this part. तो बाई रेडिकल्स क्या होंगे, which have two free electrons या which can form two bonds, जो दो बॉन्ड्स बना सकते हैं, या which have two free electrons, जैसे आप समझें। बाकी मैं एग्जांपल लिख रहा हूँ, जैसे फिनाइल। अगर हम फर्स्ट ऑप्शन फिनाइल देखें तो you can say easily, आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ये बिन, ये एक बॉन्ड बना सकता है, तो ये मोनो रेडिकल हो गया। क्या हो गया ये, mono radical. Then second propenyl. Propenyl क्या होता है, C H two double bond C H C H two, तो ये जस्ट एक बॉन्ड बना सकता है, तो ये भी क्या हुआ, mono radical. Then third option vinylidene. Vinylidene क्या होता है, C H double bond C. अब जो दो बॉन्ड बना सकते हैं मेन चेन से, उनके लिए वर्ड यूज होता है विनाइलिडीन। Because IUPAC में हम बहुत ज़्यादा इन कॉमन नेम्स पे ध्यान नहीं देते, इसलिए इस चीज़ को और क्लियर करने के लिए मैं एक और एग्जांपल लिखता हूँ। जैसे ये तो था हमारा प्रोपिनाइल, क्या था, प्रोपिनाइल। बट let's say अगर ये होता C H two, C H three C H double bond C, C और इसके बाद ये मेन चेन से कुछ इस तरीके से कनेक्ट होता, तो नहीं तो भी इनाइल ही हो जाता, नहीं नहीं रुको और चेंज करते हैं। तो C H three C H two C H, अब दो बॉन्ड होते, ठीक है। अब अगर ये मेन चेन से कनेक्ट होता तो इसका नाम होता प्रोपाइलिडीन, ठीक है, क्या नाम होता, प्रोपाइलिडीन। तो समझिए इथाइलिडीन या विनाइलिडीन अगर लिखा हुआ है तो इसका मतलब वो कहीं पे दो बॉन्ड्स बना सकता है, मींस विनाइल में से दो हाइड्रोजन हमने रिमूव कर दिए। नाउ अभ्यास ऐप के क्वेश्चन का डिस्कशन मैंने इसीलिए सोचा क्योंकि इसमें कुछ क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे थे और कुछ नई चीज़ें भी और नए कीवर्ड्स भी ऐड थे। जैसे इथाइलिडाइन सुनो, अब इथाइलिडाइन वर्ड सुन के कितना सही लग रहा है, मतलब इसका यहाँ पे क्या मीनिंग है कि you can say C H three और उसके बाद यहाँ पे अगर हम कार्बन के एक दो तीन, अगर कार्बन तीन बॉन्ड बना रहा है किसी के साथ तो उस particular C H three C part को हम क्या बोलते हैं, इथाइलिडाइन कहते हैं। तो that's very important and very interesting. तो this is our ethylidine.
ठीक है। और इथाइलिडीन क्या था, जब कार्बन के साथ सिंपली क्या है, दो बॉन्ड निकालने। और अगर प्रोपिनाइल या प्रोपाइल क्या है, जब एक, तो एक सब्सटीट्यूएंट है या एक बॉन्ड बना रहा है तो you can, you can say, you can say कि प्रोपाइल, एल्काइल वर्ड यूज करना चाहिए, जनरल वर्ड यूज करता हूँ एल्काइल। सम अप करते हैं इस क्वेश्चन को। और अगर दो सब्सटीट्यूएंट हो किसी के साथ तो वर्ड यूज होता है एल्काइलिडीन, और अगर तीन हो तो एल्काइलिडाइन। ओके, तो very nice question. Let's move on to the next part. Consider the three halides, तीन हेलाइड्स को कंसीडर करिए और इसे अरेंज करिए C C L bond length में। जाए तो इसमें अगर हम देखें तो फर्स्ट ऑप्शन है C H three C H two C L, single bond है, इसमें हमेशा सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर रहेगा, रेजोनेंस नहीं है, तो फर्स्ट की बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा होगी। तो हम देखेंगे कौन से ऑप्शन में फर्स्ट है, तो फर्स्ट में है और सेकंड में है। तो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में फर्स्ट सबसे आगे। हम पहले ऑब्जेक्टिव में हमेशा ही देखते हैं कि ऑप्शन से एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं। तो हमें ये तो समझ आ गया कि हमारा आंसर फर्स्ट या सेकंड में से होगा। अब हम क्या देखेंगे, रेजोनेंस। जब हम रेजोनेंस देखेंगे तो हम एक बात देखेंगे कि यहाँ पर जो, अ, विनाइल क्लोराइड है ये कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स फॉर्म करता है, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स फॉर्म कर रहा है दो। How many resonating structures, you can say it has two resonating structures. फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट बेंजीन की। तो अगर हम बेंजीन को देखें तो बेंजीन के कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे, तो benzene can form five resonating structures, जिसमें बेंजीन अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, एक बार नेगेटिव चार्ज ऑर्थो पे आएगा, एक बार पैरा पे, फिर ऑर्थो पे और वापस न्यूट्रल स्ट्रक्चर। तो अगर आप ये पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स देखें तो हम यहाँ पे एक बात बोल सकते हैं कि जो डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है, वैसे एक्चुअली में मेरे को लिखना चाहिए पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर। तो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर किस पे डिपेंड करेगा, inversely proportional to number of resonating structures. मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स जितने ज़्यादा होंगे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर उतना कम होगा। जैसे सी सी एल है, इसमें रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स दो हैं तो इसका डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज़्यादा होगा। तो आउट ऑफ सेकंड और थर्ड, सेकंड की बॉन्ड लेंथ क्या होगी, ज़्यादा। तो this is the concept of the question and your answer is one. और हमारा आंसर क्या हुआ, वन। अब बहुत ध्यान से एक बात सुनो, जब ये बात हमने डिस्कस की तो आप में से आधे स्टूडेंट के मन में डाउट आया होगा, सर जनरली तो हम ये देखते हैं कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में कितने स्ट्रक्चर्स में डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, और सर अगर यहाँ पे देखें तो पांच बेंजीन के जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं इनमें से तीन स्ट्रक्चर्स में डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, तो डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज़्यादा टाइम के लिए रहा, तो इसलिए यहाँ पे पांच में से तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में डबल बॉन्ड है, उस उधर दो में से एक में डबल बॉन्ड है, तो सर ज़्यादा डबल बॉन्ड कैरेक्टर तो बेंजीन वाले सीसीएल में होना चाहिए था। ये कई बच्चों को इस क्वेश्चन के डिस्कशन के दौरान डाउट आता है। तो मैं बोलूँगा आपका डाउट एकदम सही है, लेकिन आप सभी ने पढ़ा होगा स्टेबिलिटी ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स या contribution of resonating structures. As such तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हाइपोथेटिकल होते हैं, जो उसका इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर होता है वही रियल स्ट्रक्चर कहलाता है। तो ये इक्विवेलेंट काइंड स्ट्रक्चर है। तो अब जो इक्विवेलेंट कैनोनिकल फॉर्म है जिसे हम हाइब्रिड बोलते हैं वही रियल है, तो बाकी सब एक तो हाइपोथेटिकल है। फिर हमें पता है कि न्यूट्रल स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है, तो हमें ये भी क्लियर है कि रेजोनेंस में फर्स्ट और फिफ्थ स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा होगा, यानी फर्स्ट का और फिफ्थ का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है। तो फर्स्ट और फिफ्थ का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है तो हम सिर्फ इस बेसिस पे नहीं बता सकते। तो जनरली ये वाला कॉन्सेप्ट आप यूज़ करेंगे, जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे डबल बॉन्ड कैरेक्टर या बॉन्ड लेंथ उतनी ज़्यादा क्या होगी, you can say smaller. तो इनवर्स है तो ज़्यादा, हाँ लेस, ओके। तो यहाँ पे सिंगल, तो रेजोनेंस में क्या होगा, सीसीएल बॉन्ड लेंथ हमारी ज़्यादा छोटी होगी। Now among given compound how many compounds will react with sodium bicarbonate. तो अगेन हम आपसे बात बोलेंगे कि आप ये बात याद रखिए कि सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट कौन-कौन देते हैं। तो आपको लर्न रखना है कि sodium bicarbonate test is given by, it is given by picric acid. एक तो ये पिक्रिक एसिड देते हैं, पिक्रिक एसिड याद करो क्या होता है, 246 ट्राई नाइट्रोफिनॉल। तो 246 ट्राई नाइट्रोफिनॉल सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट देते हैं। और कौन देते हैं, it is also given by carboxylic acid, carboxylic acid देते हैं। और कौन देते हैं, it is given by sulphonic acid. तो ये तीन अगर देखें तो वो सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट देंगे, इसको छोड़ के कोई नहीं देगा। जैसे first option is phenol alcohol, तो ये टेस्ट नहीं देगा। सेकंड फिनॉल नहीं देगा। Third yes it will react with, you can say benzoic acid will give sodium bicarbonate test. Brisk effervescence of CO2, carbon dioxide gas release होती है, जिससे पता चलता है कि यस रिएक्शन हो गई। और जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो रिलीज जो होती है उसे पहचानने का क्या तरीका है, उस रिलीज गैस को चूने के पानी में से पास करो, यानी लाइम वाटर से, वो अगर मिल्की हो जाए, सफ़ेद हो जाए, तो ये कंफर्म कर रहा है कि yes, uh, it is CO2 gas. Sulphonic acid भी सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्ट करके CO2 gas release करता है। तो you have to compounds, आपके पास दो कंपाउंड्स हैं जो सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट देते हैं। Now let's move on to the next part. आप यहाँ पे फाइंड करिए डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट। अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो ये मत सोचना कि फॉर्मूला नहीं आता तो हम डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट नहीं बता पाएँगे। आपको बस एक बात समझनी है, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट के दो मतलब होते हैं, या, या तो वो सिंगल बॉन्ड, वहाँ पे एक डबल बॉन्ड है, या फिर वहाँ एक रिंग है। मतलब एक डबल बॉन्ड को आप एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट काउंट करोगे, दो डबल बॉन्ड को आप दो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट काउंट करोगे, या एक रिंग को एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट काउंट करोगे और दो रिंग को दो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट काउंट करोगे। ऐसा क्यों कर रहे हैं, सुनो ध्यान से, क्यों? क्योंकि एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट का मतलब होता है उस कंपाउंड में या तो एक डबल बॉन्ड है या एक रिंग है। तो मैंने देखा ये है एक डबल बॉन्ड, तो एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट ये हो गया। फिर हमने देखा ये एक रिंग है, वी ऑब्जर्व दिस कि here we have a ring, तो एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट ये हो गया। रिंग के अंदर दो डबल बॉन्ड हैं, उन्हें ऐड कर दिया। यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है तो ये भी एक ऐड हो गया। दूसरी भी एक रिंग है तो डब प्लस वन हो गया। फिर इधर दो डबल बॉन्ड है तो दो ऐड हो गया। फिर ये ट्रिपल बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट टू, फिर सी डबल बॉन्ड ओ एक ऐड कर दो, तो one plus two four five six eight ten eleven. तो कितना डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट होगा इस कंपाउंड का? इलेवन। कितना हुआ? इलेवन। तो आप ऐसे काउंट करोगे कैसे, ये एक डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट है one two three four five six seven eight, eight तो ये हो गए। और रिंग के अंदर हमने कितने डबल बॉन्ड का, दो रिंग के हो गए टेन, टेन, अच्छा ये डबल बॉन्ड ट्रिपल है तो ये इलेवन, तो वी हैव टोटल इलेवन। तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट या degree of unsaturation is eleven. The correct order of basicity, basicity का करेक्ट ऑर्डर आपको निकालना है। तो जब भी आपको बेसिक स्ट्रेंथ का करेक्ट ऑर्डर बताना होगा उस केस में आप क्या करोगे? उस केस में मैं आपको बोलूँगा सबसे पहले बेंजीन में एक बात याद रखिए, यहाँ पे यार वो है ही नहीं तो दिक्कत ही नहीं है। तो आपको क्या देखना है, plus R effect, plus R plus H and plus I, ये इंक्रीज करते हैं बेसिक स्ट्रेंथ, ये पॉइंट याद रखिए। दूसरा पॉइंट क्या याद रखना है, minus R minus H minus I, ये बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज करते हैं। तीसरी बात, एरोमेटिक अमीन्स यानी एनिलीन, ध्यान से सुनना, एनिलीन जो है वो लेस बेसिक है, anilines are less basic than amines, amines मतलब आर एन एच टू। ऐसा क्यों है कि जो स्ट्रेट कार्बन होंगे वो बेंजीन वाले कार्बन से लेस बेसिक होंगे, इसका कारण क्या होगा? क्यों? क्योंकि इसका लोन पेयर किसमें यूज होगा? रेजोनेंस में। अब जब नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में यूज होता है तो क्या हो जाएगा? It will be less basic. अब यहाँ पर एक गलती हर बच्चा करता है या हर बच्चा गलत समझता है, मतलब नॉट हर, मतलब ऑन एन एवरेज थोड़ा सा ये डाउट कभी-कभी हल्का सा आ जाता है कि मैंने लिखवाया plus R plus H and plus I effect increases basic strength. तो अब देखो बच्चा कैसे सोचता है, बड़े ध्यान से सुनना कि ये एनिलीन है और नाइट्रोजन एन एच टू जो है ये अपने लोन पेयर बेंजीन को दे रहा है, तो कौन सा इफेक्ट हुआ? Plus R. तो सर आपने तो बोला है कि plus R effect इंक्रीजेस बेसिक स्ट्रेंथ. जो प्लस are है वो क्या इंक्रीज कर रहा है, बेसिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर रहा है। तो सर ये तो डिक्रीज हो रहा है, आपका कॉन्सेप्ट तो रॉन्ग हो गया। तो फिर मैं बोलता हूँ यहाँ आप थोड़ा सा गलत सोच रहे हो। अगर मैंने बोला है प्लस आर इफेक्ट, तो मैं इस बात को डिस्कस करूंगा with respect to the nitrogen atom. मतलब मेरे को सोचना है कि NH2 से जो ग्रुप जुड़ा हुआ है वो नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन दे रहा है या नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन ले रहा है, ये मुझे सोचना है। तो मैंने सोचा, मैंने देखा ये नाइट्रोजन अपने लोन पेयर बेंजीन को दे रहा है, लेकिन it means अगर मैं NH2 के रिस्पेक्ट में बेंजीन को जुड़ा हुआ देखूं, अगर मैं देखूं कि बेंजीन NH2 से इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो मैं बोलूंगा it is minus R effect. तो जिस पे हम इफेक्ट ऑब्जर्व करते हैं उसके रिस्पेक्ट में देखते हैं। ध्यान से सुनो इस बात को, मान लो आप NH2 के रिस्पेक्ट में ऑब्जर्व कर रहे हो तो आप उसी के रिस्पेक्ट में देखोगे, ठीक है। तो NH2 अपने लोन पेयर दे रहा है तो ये प्लस आर बेंजीन के रिस्पेक्ट में, और बेंजीन NH2 से इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो ये माइनस are किसके रिस्पेक्ट में है, विद रिस्पेक्ट टू NH2। तो minus R effect with respect to NH2। तो ओवरऑल अगर हम बात करें कि आउट ऑफ एनिलीन और आउट ऑफ अमीन, ठीक है, अमीन मतलब CH3, CH2, NH2, which is more basic, कौन ज़्यादा बेसिक है? तो हमने देखा एनिलीन और इथेन अमीन, एनिलीन और इथेन अमीन में ज़्यादा बेसिक कौन है? इथेन अमीन। क्यों? क्योंकि देखो इथेन अमीन में बेंजीन, ये इथाइल ग्रुप, ध्यान से देखना, ये जो एल्काइल ग्रुप है CH3 CH2, ये इलेक्ट्रॉन NH2 को दे रहा है। तो हम जो देख रहे हैं वो हम देख रहे हैं plus I effect with respect to NH2। समझो ध्यान से इस बात को, कहीं मैंने बॉक्स बना दिया तो उल्टा मत समझ जाना कि चलो इसके रिस्पेक्ट में बना देता हूँ। ये NH2 से जो ग्रुप जुड़ा है वो उसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है। यही गलती ज़्यादातर मैंने बच्चों का सुना है या समझा है कि वो ज़्यादातर ये गलत सोचते हैं, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं आता। ये कॉन्सेप्ट तो उन्हें याद रहता है। तो देखो जैसे अब क्वेश्चन है कौन सा करेक्ट ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी है, तो मैं चारों ऑप्शन में देखूंगा किसमें NH2 सबसे आगे है। तो मेरे किस्मत ज़्यादा अच्छी नहीं है, मैंने देखा कि ए बी सी तीन ऑप्शन में CH3 NH2 आगे है, तो ये सबसे ज़्यादा बेसिक होगा, किसी भी उस NH2 group से ज़्यादा बेसिक होगा जो बेंजीन से जुड़ा होगा। क्यों? क्योंकि जिसमें बेंजीन पे ग्रुप होगा उसमें बेंजीन के lone pair of electron resonance में इन्वॉल्व हो रहे होंगे, अपने इलेक्ट्रॉन बेंजीन को डोनेट कर रहे होंगे। ओके, तो अब यहाँ पर पहला हो गया। अब देखते हैं OCH3, O C H three benzene को क्या देगा, इलेक्ट्रॉन देगा, तो it is plus R effect. N O two क्या शो करेगा, minus R with respect to N H two. तो मेरे को पता है plus R effect basic strength increase करेंगे, मींस ओ सी एच थ्री वाला ग्रुप नॉर्मल एन एच टू से, क्योंकि अगर एक नॉर्मल एन एच टू को ऑब्जर्व करें तो इसके रिस्पेक्ट में अगर ओ सी एच थ्री लग गया तो उसने बेसिक स्ट्रेंथ इंक्रीज कर दिया, तो ओ सी एच थ्री आना चाहिए एन एच टू के बाद, उसके बाद एनिलीन, और उसके बाद minus R effect basic strength घटा रहा है। तो इसीलिए हमने ये बात बोली कि O C H three plus R show कर रहा है, plus R effect increases basic strength, then N O two group minus R show कर रहा है, minus R decreases basic strength. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑर्डर है वो कौन सा है हमारा, सी। तो what is our answer, our answer is C. Very good question. मैं चाहता हूँ अगर आप जीओसी पे और अच्छी कमांड बनाना चाहते हो तो आप सभी ऑप्शंस को सब्जेक्टिव वे में लिखो कि आपने क्यों सबसे आगे फर्स्ट को लिखा है, राइट, राइट this reason कि वाई मीथेन अमीन सबसे आगे क्यों है, why it is most basic. फिर ये रीजन लिखो why para nitro aniline is least basic. तो जब आप सब्जेक्टिव वे में लिखते हैं तो क्लैरिटी आती है। ओके, ऑब्जेक्टिव में तो फिर भी तुक्के लग जाते हैं। Now, uh, let's move on to the next question. Correct acidic strength of given acid. इस एसिड का करेक्ट एसिडिक स्ट्रेंथ बताना है। तो देखिए, पहले एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करने का बेस्ट वे है कि जो कॉमन पार्ट है उसको देखो, तो कॉमन पार्ट से अटैच्ड चीजें आपको देखनी है, ठीक है। यहाँ पे सी एच थ्री है जो कि प्लस आई शो कर रहा है। अब आपको कॉन्सेप्ट क्या पता होना चाहिए, ध्यान से सुनो। पहला concept choose the common part जो हमने कर लिया। दूसरा concept learn this minus R minus I minus H increases acidic strength, ये लर्न करो। नेक्स्ट पार्ट ये याद रखिए, plus R plus I plus H decreases acidic strength, ये दो कॉन्सेप्ट आप याद रखिए। Now let's apply. First part में प्लस आई है, सेकेंड पार्ट में C O H minus I effect ही शो करते हैं। यहाँ पे दो रीजन लगा सकते हो, second is more acidic than first. एक तो आप ये रीजन लगा सकते हो कि एक सी ओ एच दूसरे सी ओ एच पे माइनस आई लगा सकता है, प्लस अगर ये रीजन भी बोल सकते हो कि दो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, that's why. Now अब यहाँ पे भी दो कार्बोक्सिलिक एसिड है, लेकिन अगर हम इस पूरे ग्रुप की बात करें, बहुत ध्यान से सुनना, यहाँ भी बच्चों को कंफ्यूजन आता है, बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने की बात है। ये सी ओ एच इस सी एच टू के लिए तो माइनस आई लगा रहा होगा, लेकिन ये वाला सी एच टू इस पे स्लाइटली प्लस आई लगा रहा होगा, ठीक है। तो what you can say, ये शो करेगा plus I less than plus I of C H three.
सी एच थ्री ग्रुप के प्लस आई से ये थोड़ा सा कम शो करेगा। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा यहाँ पे? तो out of first second and third सबसे ज़्यादा एसिडिक हुआ हमारा second because it has minus I effect. फिर उसके बाद प्लस आई इफेक्ट थर्ड वाले ऑप्शन में, ये जो थर्ड ऑप्शन है हमारा, थर्ड ऑप्शन में प्लस आई इफेक्ट जो, जो है वो सी एच थ्री से कम है, तो इसका मतलब थर्ड वाला फर्स्ट से ज़्यादा एसिडिक हुआ, क्योंकि जितना ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा एसिडिक स्ट्रेंथ उतना कम होगा। फिर से सुनो ध्यान से मेरी बात, सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट थर्ड वाले के C H two C O H group वाले प्लस आई इफेक्ट से, कौन से सी एच टू लिख के दिखा देता हूँ, सी ओ ओ एच वाले ग्रुप के प्लस आई इफेक्ट से कम होगा। क्यों? क्योंकि सी एच थ्री के साथ कोई माइनस आई ग्रुप नहीं लगा, लेकिन यहाँ पे सी एच टू के साथ एक माइनस आई वाला सी ओ एच लगा है, इसलिए इस बॉक्स में बंद पूरे ग्रुप का प्लस आई, इसलिए ये जो बॉक्स है इस बॉक्स में बंद पूरे ग्रुप का जो प्लस आई है वो सी एच थ्री से कम होगा, और प्लस आई इफेक्ट कम होगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होता है एसिडिक स्ट्रेंथ उतना डिक्रीज होता है। तो मोस्ट एसिडिक इज टू, मैंने देखा मोस्ट एसिडिक इज टू, तो मेरे पास दो ऑप्शन आए टू एंड थ्री। फिर उसमें मैंने देखा आउट ऑफ वन और थ्री मोर एसिडिक इज थ्री, तो two three one, my answer is two. मेरा आंसर क्या हुआ यहाँ पर? टू हुआ।